Hello everyone, welcome to SUCCESS WITH RAI ACADEMY। 12 August 2021 के Dainik Jagran के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे मेन हेडिंग जो बनाई है Dainik Jagran ने वो है ओबीसी पर राज्यों के अधिकार बहाल करने संबंधी विधेयक संसद में पारित। अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी की पहचान करने और सूची बनाने के राज्यों के अधिकार बहाल करने संबंधी संविधान का 127वां संशोधन विधेयक बुधवार को राज्यसभा में पारित हो गया। लोकसभा एक दिन पहले ही इसे मंजूरी दे चुकी है। विधेयक पर चर्चा के दौरान राज्यसभा में सत्ता पक्ष व विपक्ष में आरोप प्रत्यारोप का दौर चलता रहा। विपक्ष ने सरकार पर ओबीसी के नाम पर सिर्फ दिखावा करने का आरोप लगाया और कहा यह प्रेम विधानसभा चुनाव में फायदा लेने के लिए किया गया है। वहीं सत्ता पक्ष ने कहा कि हम विपक्षी जैसी राजनीति नहीं करते हैं। डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने आरक्षण की 50% तय सीमा के मुद्दे पर एक बार फिर स्थिति साफ की है। उन्होंने कहा कि निश्चित ही इस पर नए सिरे से विचार होना चाहिए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने इंदिरा साहनी मामले में जब यह व्यवस्था दी थी तब से 30 साल का समय हो गया है। उस समय स्थिति कुछ और थी, आज कुछ और है। नेक्स्ट न्यूज, बुजुर्गों के लिए सर्वोत्तम गुणवत्ता वाले राज्यों में राजस्थान, हिमाचल और मिजोरम। देखिए, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, चंडीगढ़ और मिजोरम अपने बुजुर्ग आबादी के गुणवत्तापूर्ण जीवन के मामले में शीर्ष राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों में शामिल हैं। इंस्टीट्यूट फॉर कॉम्प्लिटेडनेस द्वारा तैयार बुजुर्गों के लिए जीवन का गुणवत्ता सूचकांक शीर्षक वाली रिपोर्ट में यह जानकारी दी गई है। यह सूचकांक देश की बुजुर्ग आबादी के कल्याण का आकलन करता है। रिपोर्ट में 50 लाख बुजुर्गों की आबादी वाले राज्यों को बुजुर्ग और 50 लाख से कम बुजुर्गों की आबादी वाले राज्यों को अपेक्षाकृत बुजुर्ग राज्यों की श्रेणी में रखा गया है। राजस्थान बुजुर्ग राज्यों की श्रेणी में सबसे ऊपर है, उसके बाद महाराष्ट्र और बिहार हैं। हिमाचल प्रदेश अपेक्षाकृत बुजुर्ग राज्यों की सूची में सबसे आगे है, जबकि उत्तराखंड और हरियाणा क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान पर हैं। चंडीगढ़ और मिजोरम केंद्र शासित प्रदेश हैं और पूर्वोत्तर राज्यों की श्रेणियों में शीर्ष स्कोर रखते हैं। दूसरी ओर तेलंगाना और गुजरात ने बुजुर्ग और अपेक्षाकृत बुजुर्ग राज्यों की श्रेणी में सबसे कम स्कोर किया है। जम्मू कश्मीर और अरुणाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश और उत्तर पूर्वी राज्यों के क्षेत्र में सबसे नीचे रखा गया है। अब यहाँ पर जो आप देख सकते हैं रैंकिंग दी गई है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। अब कि इंदौर बना देश का पहला वाटर प्लस शहर। लगातार चार बार से देश में सबसे स्वच्छ शहर का खिताब जीत रहे इंदौर को केंद्रीय शहरी विकास मंत्रालय ने देश का पहला वाटर प्लस शहर घोषित किया है। बुधवार को इसकी घोषणा की गई है। इंदौर नगर निगम ने वाटर प्लस सर्टिफिकेट के लिए शहर की कान्हा और सरस्वती नदियों के अलावा उनसे जुड़े छोटे बड़े नालों में गंदे पानी को मिलने से रोकने, उसे पाइपलाइन के जरिए सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट तक पहुंचाने की व्यवस्था की थी। उपचार के बाद पानी का अलग अलग कार्यों में दोबारा उपयोग भी किया जा रहा है। पिछले दो साल से नगर निगम वाटर प्लस सर्टिफिकेट पाने के लिए प्रयास कर रहा था। अब इस सर्वे के बारे में जान लेते हैं कि स्वच्छ भारत अभियान में माइक्रो लेवल पर जाने के लिए मंत्रालय ने सफाई के साथ वाटर प्लस को शामिल किया है। इसका मकसद शहरों में जलाशयों, नदियों और तालाबों को साफ करना है। मंत्रालय चाहता है कि नदी नालों में केवल साफ और बरसाती पानी ही बहे और सीवरेज के पानी का दोबारा उपयोग होता रहे। वाटर प्लस सर्वे में पानी काला नहीं दिखना चाहिए। इंदौर में कान्हा, सरस्वती नदियां और उनसे जुड़े 25 छोटे बड़े नाले इस गंदे पानी के सबसे बड़े वाहक थे। इनमें मिलने वाले सार्वजनिक और घरेलू आउटफॉल बंद करने में कामयाबी पाई गई है। नदी नालों में मिलने वाले पानी को पाइपलाइन के माध्यम से सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट तक लगाया गया, जहां से उसे उपचारित कर विभिन्न कार्यों में उसका दोबारा उपयोग होने लगा। वाटर प्लस के लिए किसी भी शहर को खुले में शौच से मुक्त होना जरूरी है। इंदौर यह उपलब्धि पहले ही हासिल कर चुका है। नेक्स्ट न्यूज है कि 1500 किलोमीटर रेंज वाली निर्भय क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण। आसमान में अपनी ताकत बढ़ाने के उद्देश्य से भारत ने बुधवार को स्वदेशी तकनीक से बनी 1500 किलोमीटर रेंज वाली निर्भय क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। इससे समुद्र, जमीन व मोबाइल लॉन्चर तीनों तरीकों से दागा जा सकता है। इस मिसाइल, यह मिसाइल 200 से 300 किलोग्राम तक पारंपरिक व आणविक युद्धास्त्र लेकर जाने में सक्षम है। इसकी गति ध्वनि से सात से नौ गुना अधिक है। बुधवार को नौवीं बार इस मिसाइल का परीक्षण किया गया। इसका बूस्टर इंजन भारत में ही तैयार किया गया है। निर्भया मिसाइल का वजन 1500 किलोमीटर है। इसकी लंबाई 6 मीटर है, जबकि व्यास दशमलव पाँच दो मीटर है। डीआरडीओ ने बुधवार को सुबह नौ बज के पाँच पाँच यानी पचपन मिनट पर उड़ीसा के बालेश्वर जिले से चांदीपुर परीक्षण केंद्र से इस आधुनिक व शक्तिशाली मिसाइल का परीक्षण किया है।
नेक्स्ट पेज पर आते हैं अब, जो है बिजनेस पेज। पहली न्यूज़ है इसमें कि सरकारी निजी क्षेत्र की भागीदारी से ही आत्मनिर्भर होगा देश। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि आत्मनिर्भर भारत का संकल्प अकेले सरकारी प्रयासों से संभव नहीं है। इस काम में उद्योग जगत की बहुत बड़ी भागीदारी की जरूरत है। प्रधानमंत्री ने कहा कि हमारा लक्ष्य ब्रांड इंडिया को मजबूत करने के साथ देश को समृद्ध करना है। इस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए उद्योग जगत के साथ पार्टनरशिप को मजबूत करना होगा। उद्योग संगठन सीआईआई के साथ संवाद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि सिर्फ एक पहिए से गाड़ी नहीं चल सकती। अब सीआईआई के बारे में जान लेते हैं। सीआईआई इसका फुल फॉर्म होता है कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, यानी कि भारतीय उद्योग परिसंघ। इसकी स्थापना अठारह में की गई थी और ये भारत की एक गैर सरकारी गैर लाभ उद्योग नेतृत्व तथा उद्योग प्रतिबंध संगठन है। यह भारत की औद्योगिक विकास प्रक्रिया में एक सक्रिय भूमिका निभाता है। भारतीय उद्योग परिसंघ वैश्विक, क्षेत्रीय और उद्योग को आकार देने के लिए व्यापारिक, राजनीतिक, शैक्षणिक और समाज के अन्य नेताओं के साथ में सलाहकार और सलाहकार प्रक्रियाओं के माध्यम से भारत के विकास, उद्योग, सरकार और नागरिक समाज के अनुकूल माहौल बनाने और बनाए रखने के लिए कार्य करता है। यह एक सदस्यता आधारित संगठन है और सदस्यता निजी और सार्वजनिक क्षेत्रों से मिलकर बनी है, जिसमें भारत में एम सॉरी एसएमई और बहुराष्ट्रीय कंपनियों और क्षेत्रीय संगठन शामिल हैं। 9000 निजी एवं सार्वजनिक प्रतिष्ठान एवं कंपनियां, 3 लाख कंपनियां की अन्य राष्ट्रीय व क्षेत्रीय समूहों संगठनों द्वारा अप्रत्यक्ष सदस्यता है। अगर हम इसके इतिहास की बात करें तो इसका इतिहास 125 साल पुराना है, यानी अठारह में इसकी स्थापना हुई थी, जब 5 इंजीनियरिंग फर्मों ने भारत में स्थित कंपनियों के लिए तत्कालीन सरकार से आदेश प्राप्त करने के लिए इंजीनियरिंग और आयरन ट्रेड एसोसिएशन यानी कि EITA का गठन किया था। 1912 में EITA भारतीय इंजीनियरिंग एसोसिएशन यानी IEA बन गया, जो भारतीय निर्माताओं के कारण को बढ़ावा देने पर केंद्रित था। इंजीनियरिंग एसोसिएशन ऑफ इंडिया यानी IEA की स्थापना 1942 में की गई थी और यानी इंजीनियरिंग एसोसिएशन ऑफ इंडिया यानी कि EAI, EAI की स्थापना 1942 में की गई थी, जो कि छोटी और मझोली इंजीनियरिंग फर्मों को बढ़ावा देने का कार्य करती है। 1974 में 1974 में ए आई ई आई भारतीय इंजीनियरिंग उद्योग परिसंघ के गठन के लिए आई ई ए और ई ए आई के विलय को मंजूरी दे दी गई। 1986 में 1986 में कन्फेडरेशन ऑफ इंजीनियरिंग इंडस्ट्री यानी कि सी ई आई बना और उन्नीस सौ इक्यानवे आते आते ये भारतीय उद्योग परिसंघ बन गया। आगे आर्टिकल में बताया गया है इस न्यूज़ में कि प्रधानमंत्री ने उद्यमियों से कहा कि अब देशवासियों की भावना भारत में बने उत्पाद के साथ है, कंपनी भारतीय होने ये जरू-, भारतीय हो ये जरूरी नहीं, लेकिन अब हर भारत, भारतीय भारत में बने उत्पाद को अपनाना चाहता है। देश मान चुका है कि अब उद्योग जगत को इस मन के मुताबिक अपनी नीति बनाना है, रणनीति बनाना है। नेक्स्ट न्यूज़ है, स्वतंत्रता दिवस पर निर्यातकों को रोड टैप का तोहफा संभव। अब ये रोड टैप क्या होता है, सबसे पहले तो ये जान लीजिए। रोड टैप का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है remission of duties and taxes on export products. देखिए यहाँ पर इसका फुल फॉर्म दिया गया है, remission of duties and taxes on export products, RoDTEP. Bharat सरकार ने हाल ही में घोषणा की है कि रोड टैप के लाभ को सभी वस्तुओं के लिए बढ़ाया जाएगा। रोड टैप योजना 2020 में अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में भारत के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए लॉन्च की गई थी और वाणिज्य सचिव बी वी आर सुब्रमण्यम ने कहा है कि निर्यात प्रोत्साहन के लिए सरकार इस सप्ताह के अंत तक रोड टैप की घोषणा कर सकती है। सचिव ने बताया कि नई विदेश व्यापार नीति भी सितंबर मध्य तक घोषित हो जाएगी। अगस्त आखिरी तक विदेश व्यापार नीति अधिसूचित हो सकती है और मध्य सितंबर में उसे लॉन्च किया जाएगा। रोड टैप स्कीम को इस वर्ष पहली जनवरी से लागू माना जाएगा, लेकिन अब तक इसकी दरें घोषित नहीं की गई हैं। इस, इससे निर्यातकों को पिछले कई महीनों से कोई रिफंड नहीं मिल रहा है। रोड टैप के तहत निर्यात होने वाली वस्तुओं को तैयार करने में लगे, लगने वाले टैक्स निर्यातकों को रिफंड कर दिए जाएंगे। नेक्स्ट न्यूज़ है कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की खामियां गिनाते हुए किनारा कर रहे हैं राज्य। तो सबसे पहले हम इस फसल बीमा के बारे में जानते हैं कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का उद्देश्य किसानों की फसल को बाढ़, आंधी, ओले और तेज बारिश से होने वाले नुकसान की भरपाई करना है। साल 2021 की खरीफ सीजन यानी कि जुलाई से सितंबर में धान, मक्का, बाजरा, कपास तथा रबी सीजन में गेहूं, जौ, चना, सरसों व सूरजमुखी फसलों का बीमा कराया जा सकता है। फसल का बीमा करवाने की आखिरी तारीख 31 जुलाई रखी गई थी, जो अब बढ़ा दी जा सकती है। यदि इस योजना को हम देखें तो प्रीमियम में किसानों के अंशदान में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। उन्हें खरीफ फसलों पर दो फीसदी, रबी फसलों पर डेढ़ फीसदी और बागबानी नकदी फसलों पर फसलों पर अधिकतम पाँच फीसदी प्रीमियम देना होगा। बीमा कंपनियां एक साल के बजाय कम से कम तीन साल के लिए टेंडर इसमें भरेंगी। सरकार की महत्वाकांक्षी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में खामियां गिनाते हुए कई राज्यों ने इससे खुद को अलग कर लिया है। इनमें से ज्यादातर राज्यों ने अपनी अलग फसल बीमा योजना लागू की है, जिसमें भाजपा शासित राज्य भी शामिल हैं। कृषि मंत्रालय के संसदीय स्थायी समिति ने फसल बीमा योजना की खामियों को दूर कर सभी राज्यों को उसके दायरे में लाने की सिफारिश की है। किसानों को उनकी खेती के जोखिम से बचाने के लिए रक्षा कवच के रूप में सरकार ने जोर शोर से प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की शुरुआत की थी और इसमें किसानों को न्यूनतम प्रीमियम भुगतान के साथ कई और रियायतें दी गई थी। इसके बावजूद आधा दर्जन से अधिक राज्यों ने इसमें खुद को अलग कर लिया है। पंजाब वर्ष 2016 में इस योजना की शुरुआत से ही अलग था। बिहार ने 2018, पश्चिम बंगाल ने 2019 में इसे वापस ले लिया था। आंध्र प्रदेश, गुजरात, तेलंगाना, झारखंड भी इस योजना को 2020 में बंद कर चुके हैं। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं जो है आर्टिकल पेज से। आर्टिकल पेज में जो पहला आर्टिकल है वो है कोरोना के बाद वैश्विक अर्थव्यवस्था, और ये आर्टिकल लिखा है आर्थिक मामलों के जा, जानकार भरत झुंझुनवाला द्वारा। और इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि किस तरीके से कोरोना के बाद जो आर्थिक स्थिति और माहौल बना है, अब जो अब पॉजिटिव माना जा सकता है, उस पर लिखा गया है ये आर्टिकल। आर्टिकल में बताया गया है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ द्वारा प्रकाशित फाइनेंस एंड डेवलपमेंट पत्रिका में यूरेशिया ग्रुप के प्रमुख इयान ब्रेमर का कहना है कि कोरोना संकट के बाद वैश्वीकरण की मुहिम को झटका लगेगा। कोरोना के बाद दुनिया में वैश्वीकरण के बजाय राष्ट्रीयकरण अधिक होगा। इसे उन्होंने डी गो डी ग्लोबलाइजेशन की संज्ञा दी है। तो सबसे पहले हम आईएमएफ के बारे में जानते हैं कि आईएमएफ क्या है। देखिए, आईएमएफ का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है ये जो अपने सदस्यों की वैश्विक आर्थिक स्थिति पर नजर रखने का काम करती है। यह अपने सदस्यों को आर्थिक और तकनीकी सहायता प्रदान करती है। इसकी स्थापना 1944 में की गई थी। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय वित्त एवं मौद्रिक स्थिरता को बनाए रखने के उपाय करना है तथा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के विस्तार एवं पुनरुत्थान हेतु वित्तीय आधार उपलब्ध कराना, आर्थिक प्रगति को बढ़ावा देना, गरीबी कम करना, रोजगार को बढ़ावा देना और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार सुविधाजनक बनाना है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष एक सौ सत्तासी देशों का संगठन है जो विश्व में मौद्रिक सहयोग बढ़ाने, वित्तीय स्थिरता लाने, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में मदद करने, आर्थिक रोजगार तथा सतत आर्थिक वृद्धि को प्रोत्साहन देने और विश्व भर में गरीबी को कम करने के लिए कार्य करता है। आईएमएफ में सदस्य देश आपको पता चल गए। नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। अब तक विचार था कि छोटी बचत के लिए भी देश, एक देश से दूसरे देश माल को ले जाना लाभप्रद होता है। कोरोना संकट ने ऐसे व्यापार को कठिन बना दिया है। यदि किसी देश में संकट पैदा हो गया और उस देश से माल की आपूर्ति बंद हो गई तो खरीदने वाले देश को कच्चा माल मिलना बंद हो जाएगा। जैसे भारत का एग्जाम्पल लेते हैं, कोरोना में जो लॉकडाउन हुआ था उसमें क्या हुआ कि और लॉकडाउन और, और भारत में भी माना गया या विश्व में भी माना गया कि जो ये कोरोना की उत्पत्ति हुई है वो चीन से हुई है। तो कई हद तक व्यापार पर प्रतिबंध लगाया गया और निर्यात और आयात दोनों ही प्रभावित हुए। तो इसमें क्या हुआ कि चीन से जो कच्चा माल आता है दवाओं का वो बाधित हो गया, क्योंकि कच्चे माल का जो दवाओं के यानी फार्मा सेक्टर का जो कच्चा माल आता है भारत में वो चीन से आता है, क्योंकि भारत में वो काफ़ी महंगा पड़ता है और चीन वाला सस्ता पड़ता है, इसलिए चीन से वो बहुत मात्रा में आयात किया जाता है। लेकिन जाहिर सी बात है कोरोना काल में ये प्रभावित हुआ, इसलिए उद्योग भी प्रभावित हुआ, क्योंकि इसमें भारत आत्मनिर्भर नहीं है। ब्रेमर का कहना है कि आने वाले समय में उद्योग उद्यमी अपने देश में ही कच्चा माल बनाना पसंद करेंगे, जिससे उनका धंधा दूसरे देश के संकट के कारण बाधित न हो। इसके विपरीत विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यूटीओ प्रमुख ओकोंजो इवेला ने कहा कि कोरोना के समय विश्व व्यापार में जो अवरोध उत्पन्न हो गए हैं उन्हें दूर कर विश्व व्यापार को पुनः पटरी पर लाना चाहिए। अब यहाँ पर हम डब्ल्यूटीओ के बारे में जान लेते हैं। डब्ल्यूटीओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन एकमात्र वैश्विक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो राष्ट्रों के मध्य व्यापार नियमों से संबंधित है। डब्ल्यूटीओ समझौता इसके मूल तत्व हैं कि जिन पर कई व्यापारिक देशों द्वारा बातचीत एवं हस्ताक्षर किए गए हैं। यह उन देशों की संसद में जिनकी पुष्टि की गई है। अगर हम विश्व व्यापार संगठन यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय जो संगठन है विश्व व्यापार का, वो इसके नियम बनाती है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में हुई थी और ये गेट के बाद हुई थी, जी ए डबल टी, और इसकी स्थापना कब हुई थी? द्वितीय विश्व युद्ध के बाद। विश्व व्यापार संगठन के अंतर्गत कई विवाद निपटान की व्यवस्था काफी जटिल एवं खर्चीली भी है। मुद्दों के समाधान की प्रक्रिया का जटिल होना, अधिकारों एवं दायित्व की उचित बंटवारा न होना, इतना महत्वपूर्ण संगठन होने के पश्चात भी इसमें सूचना अथवा डाटाबेस का न होना इसकी एक सबसे बड़ी कमी है। व्यापार विवादों का समाधान करना, निर्णय लेने की प्रक्रियाओं में पारदर्शिता को बढ़ाना, वैश्विक आर्थिक प्रबंधन में शामिल अन्य प्रमुख आर्थिक अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संस्थानों के साथ सहयोग स्थापित करना, विकासशील देशों को वैश्विक व्यापार प्रणाली से पूरी तरह से लाभान्वित होने में सहयोग करना इसके प्रमुख कार्य हैं। और ये 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को अस्तित्व में आया था, जैसा आपको बताया गया है। आगे आर्टिकल में बताया गया है कि भविष्य में माल के उत्पादन का राष्ट्रीयकरण होगा, जबकि ऑनलाइन शिक्षा, डॉक्टर से ऑनलाइन परामर्श, सॉफ्टवेयर जैसी सेवाओं का विश्व व्यापार बढ़ेगा। इस पृष्ठभूमि में भारत सरकार को 400 अरब डॉलर की वस्तुओं के निर्यात के अपने लक्ष्य पर पुनर्विचार करना चाहिए। यह वैश्विक स्तर पर माल के व्यापार का राष्ट्रीयकरण होने की संभावना है, तो हमें निर्यात केंद्रित बनने की तरफ बढ़ने से बचना चाहिए। यह सही है कि हालिया दौर में हमारे निर्यात कोरोना पूर्व स्तर पर आ गए हैं, लेकिन इसमें भारी वृद्धि की संभावनाएं नहीं दिखती हैं। भारत के पास शिक्षित लोगों की भारी उपलब्धता है। वर्तमान में जिन वस्तुओं के व्यापार का संकुचन हो रहा है वे डब्ल्यूटीओ के दायरे में हैं और जिन सेवाओं का विस्तार होने की संभावना है वे डब्ल्यूटीओ के दायरे से बाहर हैं। इसलिए सरकार को विश्व समुदाय के समक्ष कहना चाहिए कि डब्ल्यूटीओ की वर्तमान संधि अप्रासंगिक होती जा रही है। डब्ल्यूटीओ संधि लागू होने से पहले भारत समेत कई देशों में प्रक्रिया यानी प्रोसेस पेटेंट की व्यवस्था थी। तो अब ये प्रोसेस पेटेंट, पेटेंट क्या होता है? इसका संबंध नई प्रौद्योगिकी से है। इस प्रकार के पेटेंट का मतलब यह होता है कि किसी भी व्यक्ति या संस्था किसी उत्पादन को बनाने के लिए उसी प्रक्रिया तकनीक से उत्पादन उत्पाद को नहीं बना सकता जिस प्रक्रिया से किसी उत्पाद को पहले से ही किसी कंपनी द्वारा बनाया जा सकता है। आप एग्जाम्पल ले सकते हैं कोविड वैक्सीन का। कोविड वैक्सीन में जो फाइज़र की जो वैक्सीन है, अगर उन्होंने जो वैक्सीन बनाई है, जो फार्मूला यूज़ किया है, या फिर रेमडेसिविर की जो है, इन सब का जो कह सकते हैं फार्मूला है, वो दूसरी कंपनियां यूज़ नहीं कर सकती हैं। यही प्रोसेस पेटेंट के अंतर्गत आता है। सेवाओं के निर्यात में बन रही संभावनाओं को भुनाने के लिए हमें विशेष प्रयास करने होंगे। अंग्रेजी और कंप्यूटर शिक्षा पर भी ध्यान केंद्रित करना होगा। अंग्रेजी के विरोध में तर्क दिया जाता है कि उससे हमारी संस्कृति खतरे में पड़ जाएगी। मैं यह तर्क इस तर्क से सहमत नहीं हूँ। पहले सिंधु घाटी की सब भाषा थी जिसे अभी तक पढ़ना संभव नहीं हो पाया है। उसके बाद प्राकृतिक भाषा आई और फिर देवनागरी, लेकिन हमारी संस्कृति की निरंतरता बनी रही। इसके अतिरिक्त यदि हमें अपनी संस्कृति का वैश्वीकरण करना है तो अंग्रेजी अपनानी ही होगी। आज पश्चिमी देशों ने लैटिन भाषा को पकड़ नहीं रखी है, रखा है। वे अंग्रेजी से में आगे बढ़ गए हैं और लैटिन में उपलब्ध संस्कृति को संजोए हुए हैं।
नेक्स्ट आर्टिकल है सुरक्षा परिषद में नए भारत की मौजूदगी। UNSC United Nation Security Council के बारे में हम लगभग कई बार डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन फिर भी इसे हम डिस्कस करते हैं इस आर्टिकल को। देखिए, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो है वो संयुक्त राष्ट्र की छह जो संस्थाएं हैं उनमें से एक प्रमुख है और शक्तिशाली संगठन इसे माना जाता है। और तो जो संयुक्त राष्ट्र की यानी कि यूनाइटेड नेशन की, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो छह सहायक अंग हैं उनके बारे में जान लेते हैं। पहला है महासभा यानी कि जनरल असेंबली, दूसरा है सुरक्षा परिषद सिक्योरिटी काउंसिल, तीसरा है आर्थिक एवं सामाजिक परिषद यानी कि इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, चौथा है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, पांचवा है न्याय परिषद यानी कि ट्रस्टशिप काउंसिल और छठा है सचिवालय सेक्रेटरिएट। तो ये छह हैं, उसमें से आज हम ये जो आर्टिकल डिस्कस कर रहे हैं दूसरा वाला सुरक्षा परिषद यानी कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में पढ़ रहे हैं। इसमें टोटल पंद्रह सदस्य होते हैं, पांच स्थायी और दस अस्थायी। पांच स्थायी सदस्य अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस और चीन हैं, जिनके पास विशिष्ट वीटो पावर है, जबकि शेष दस सदस्यों का चयन क्षेत्रीय आधार पर किया जाता है। पांच सीटें अफ्रीका, एशिया देशों के लिए, एक पूर्वी यूरोपीय देश, दो लैटिन अमेरिकी और कैरेबियाई देशों में और दो पश्चिमी यूरोपीय तथा अन्य देशों को दी जाती है। हर दो साल पर पांच नए सदस्यों का चुनाव किया जाता है। किसी भी देश को सदस्य तब बनाया जाता है जब दो तिहाई देश उसके पक्ष में मतदान करते हैं। पिछले दिनों संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की उच्च स्तरीय खुली परिचर्चा की अध्यक्षता करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने समुद्री सुरक्षा बढ़ाने और इस क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की आवश्यकता पर बल दिया। साथ ही कहा कि महासागर दुनिया की साझा विरासत और समुद्री मार्ग अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की जीवन रेखा है। उन्होंने समुद्री व्यापार और विवादों के शांतिपूर्ण समाधान समेत पांच सिद्धांत भी पेश किए हैं। पहला, हमें वैश हमें वैध समुद्री व्यापार के लिए बाधाओं को दूर करना चाहिए। दूसरा, समुद्री विवादों का निपटारा शांतिपूर्ण तरीके से अंतर्राष्ट्रीय कानून के आधार पर किया जाना चाहिए। तीसरा, वैश्विक समुदाय को प्राकृतिक आपदाओं और आतंकियों द्वारा उत्पन्न समुद्री खतरे का एक साथ मिलकर सामना करना चाहिए। और चौथा, समुद्री पर्यावरण एवं संसाधनों का संरक्षण किया जाना चाहिए। और पांचवा है, समुद्री संपर्क को प्रोत्साहित करना चाहिए। यह पहली बार है कि भारत ने संयुक्त राष्ट्र की सबसे ताकतवर मानी जाने वाली संस्था यानी संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता की कमान संभाली है। नरेंद्र मोदी संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद बैठक की अध्यक्षता करने वाले देश के पहले प्रधानमंत्री बन गए हैं। भारत को एक अगस्त से महीने भर के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की कमान मिली है। इस दौरान वह सुरक्षा परिषद में तीन बड़े मुद्दों, समुद्री सुरक्षा, अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं आतंकवाद रोकथाम के संबंध में कार्यक्रम का आयोजन कर रहे हैं। इसी 5 अगस्त को जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने के दो साल भी पूरे हो गए हैं। साथ ही अफगानिस्तान से अमेरिकी सेनाएं वापस लौट रही हैं। तालिबानी प्रभाव भी फिर बढ़ता दिख रहा है। ऐसे समय में दुनिया की निगाहें भारत में हैं, भारत पर हैं। वैसे समुद्री सुरक्षा, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा पर भारत का सोच दुनिया के सामने जग जाहिर है। तो आर्टिकल 370 क्या है ये जान लीजिए। जम्मू कश्मीर का भारत के साथ कैसा संबंध होगा, इसका मसौदा जम्मू कश्मीर की सरकार ने ही तैयार किया था। जम्मू कश्मीर की संविधान सभा ने 27 मई उन्नीस सौ उनचास को कुछ बदलाव सहित आर्टिकल 306 ए, जो अब आर्टिकल 370 है, को स्वीकार कर लिया था। 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को यह आर्टिकल भारतीय संविधान का हिस्सा बन गया। ध्यान रहे कि संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया गया था, तब से और 26 जनवरी 1950 को ये लागू हुआ था। अब जो ये पूरा विवाद है भारत का 370 पर, अब उसका समाधान लगभग होता दिख रहा है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत को भले स्थायी सदस्यता न मिल पाई हो, लेकिन अस्थायी सदस्य के तौर पर भी भारत की धमक दुनिया महसूस कर रही है। इस संगठन के गठन का उद्देश्य द्वितीय विश्व युद्ध के बाद के देशों के बीच शांति, सुरक्षा और मैत्रीपूर्ण संबंधों को बढ़ावा देना था। संयुक्त राष्ट्र के छह अहम जो अंग हैं उनके बारे में आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया गया है। बीते वर्ष जब दुनिया कोविड महामारी से जूझ रही थी, तब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की दूरदर्शिता ने उसे नई दिशा दी थी। अचानक आई आपदा से निपटने के लिए किए गए उपायों से देश में कोविड का शुरुआती प्रभाव कम पड़ा, लेकिन जो दूसरा दौर आया वो जाहिर सी बात है पूरी तरीके से उन्होंने मेडिकल फील्ड को ध्वस्त करके रख दिया। अब नेक्स्ट जो आर्टिकल है, विपक्ष की नाकामी, हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है, अफगान मुद्दे पर आज दोहा में बैठक, भारत भी लेगा हिस्सा। अफगानिस्तान में दो और प्रांतों और अफगान सेना की मदद के लिए भेजे गए एक भारतीय एम आई चौबीस हेलीकॉप्टर पर तालिबान के कब्जे की सूचनाओं के बीच गुरुवार को दोहा में होने वाली बैठक के लिए भारत की तैयारी पूरी है। हालाँकि भारतीय पक्ष अंदर खाने यह स्वीकार करने लगा है कि हालात वहां पहुंच गए हैं जहां दोहा या किसी और बैठक का तब तक कोई मतलब नहीं है जब तक तालिबान के हिंसक आक्रमण को रोकने के लिए कोई निर्णायक फैसला ना हो।
अफगानिस्तान में अपने हितों के खिलाफ माहौल जाते देख भारत की रणनीति यही रहेगी कि अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी तालिबान पर शांति समझौते के लिए एकजुट होकर दबाव बनाए। कई अंतर्राष्ट्रीय विशेषज्ञों ने कहा है कि जिस तेजी से तालिबान अफगानिस्तान में एक के बाद एक शहर को कब्जे में ले रहा है, उसे देखते हुए इस बात के आसार कम ही हैं कि वह शांति समझौते के लिए तैयार होगा। सिर्फ पिछले पाँच दिनों में नौ प्रांतों पर अफगानिस्तान का कब्जा होने की सूचना है। हालात की गंभीरता को देखते हुए भारत ने मजार शरीफ स्थित अपने मिशन में काम करने वाले सभी अधिकारियों और उनके परिवारों को वापस बुला लिया है। भारत सरकार की तरफ से भेजे गए एक विशेष विमान में तकरीबन 50 लोग नई दिल्ली पहुंच चुके हैं। भारत ने यह फैसला तालिबानी सैनिकों के मजार शरीफ की सीमा पर पहुंचने के बाद किया है। तो ये आज का 12 अगस्त 2021 का Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।